हेलो फ्रेंट्स अब देख सकते हो यह 77 ब्येस पोर्ट ट्राक है 14 जगा जो ट्राक है इसका चेक लंप और एमाई लंप जला हुआ है और ड्राइवर ने कहा जो इसका जो फ्यूल कॉस्ट जो है डिजेल जारा खा रहा है और मीटर बूर्ड पर चेक लंप जला रहा है तो फ ही दिख देख सकते हो 3583 जो फोलकॉड है 지금 एक्टिव है और 2771 जो फोलक do अप्डेट रहे तो फ्रेंट्सवी 시작 1 जोकोड एप्ट बिख प्रेंट्स लूंप्र इपी मैं जो fall code है इसी के कारण 3583 fall code active हो गया तो friends ए 2771 जो fall code है इसका कारण क्या है जो noc sensor है noc sensor में 4 wire लगा रहता है चार वायर में एक वायर पर 24 वोल्ट और एक वायर में 3 वोल्ट और एक वायर में 2 वोल्ट सिगिनल वोल्टेज मिल रहा था और एक ग्राउंड था तो फ्रेंट्स यह जो 2771 फॉलकोड है इसमें 24 वोल्ट मिलना मिलने से यह वा लूज करेक्शन के बज़ा से यह फॉलकोड आक्टिव हो जा रहा था तो फ्रेंट्स यह सब बाकी सब फॉल कोड़ है इने की वे 117 दूसरा 149 अच्छलीस तो फ्रेंट्स सब फॉल कर्ड़ी पहले हमें इसका जो नोगसेंशर का जो फ्यूस है फ्यूज गुज देख सकते हो यह फ्यूज बॉक्सका कबर जो कबर के उपर नॉक्स चैंसर लिखा होकर 20 एंपियर का देखेगा तो यह फ्यूज़ नॉक्स चैंसर पर यह जा रहा था 24 फोल्ट जाएगा तो फ्रेंट्स एप हम पहले यह प्यूज़ को देखा तो प्यूज़ ए प्यूज़ कटा होने के बज़ा से से इसका जो 2 2 171 फॉस का नया fuse डाल लेते हैं तो अब देख सकते हो यह नया fuse डाल दिया 20 mpR का उसके बाद हम देखेंगे जो 2771 झोस ही आक्टिव है यह इनक्टिव है तो प्रेंस हमे इसके देख सकते हो खुल कोड पर आया मैं देख सकते हो छो 2771 फॉल कोड है यहाँ पर नहीं है नीचे की तरप आप देख सकते हो इन अक्टिव हो गया तो फ्रेंट्स हामें 241, 117, 418 अब यहां पर देख सेखते हो नीचे 2771 जो फॉल कोड है यह इन अक्टिव हो गया तो फ्रेंट्स यह 2771 इनक्टिव होया उसके बाद आप देख सकते हो जो 3583 जो फॉल कोड है यह अभी भी अक्टिव है तो फ्रेंट्स इसी के कारण इन्स्टूमेंट क्लस्टर मीटर पर चेक लम जलेगा लेकिन यह 3583 कैसे इनक्टिव करना है तो आप फ्रेंट्स गारी को रानिंग करने के समय इनक्टिव हो जाएगा और आप यह भी कर सकते हो 5-10 मिनिट हीट करके जो यह फॉल कोड इनक्टिव कर सकते हो तो फ्रेंट्स हम कारी को स्टार्ट किया स्टार्ट करने के बाद यहां पर जो इस एर आउटलेट टमप्रेचर है अप्रेटिव में एस एर आउटलेट टमप्रेचर उसको लगभग 400 डिगरी फारनिया तक ले जाना चाहिए उसके बाद ओ जो 3583 जो फॉल कोड है इनक्टिव होगा तो फ्र फ्राणीट पर एक्से पॉंदा डिगरी फारनिया दिखा रहा है कि फ्रेंट यह फॉल कोट अम चाहिए देख सकते हो तो फॉल कोड़ें पर ichis केलफ स्केल पर आप हीट करोगे तो इस सेल्सियस स्केल पर हीट करने से दो सो डिगी सेल्सियस पर हीट करने से हो जाएगा तो फ्रेंट्स एक फारानाइट पर सेटिंग है तो हम इसको हीट करेंगे SCR outlet temperature जो SCR box से उसको हम हीट करेंगे तो फ्रेंट्स एक्सलाटर दबा के हम हीट करते हैं तो फ्रेंट्स अब यह देख सकते हो SCR intake temperature जो increase हो रहा है 148 degree Fahrenheit अब outlet temperature तो अब देख सकते हो 166 degree Fahrenheit तो फ्रेंट्स यह जो SCR outlet temperature है यह हो सकता है खराब है क्योंकि यह जो intake temperature और outlet temperature लगवग एक दो का difference होगा लेकिन यहाँ पर ज्यादा difference दिखा रहा है तो पहले भी आप देख सकते हैं देख लिया तो फ्रेंट्स यह जो SCR outlet temperature है उसके खराब होने के बज़े से यह SCR outlet temperature बज़़वाद सो करा है देख सकते हो अब सही से उड़ रहा है आप्टर टीट्मेंट SCR outlet temperature डिगरी फारनेट तो अब यह पर देख सकते हो increase हो रहा है दूसा बारा डिगरी फारनेट दूसा पुन रहा दूसा रहा दूसा बाइस दूसा पच्चिस ऐसे बढ़ रहा है तो ऐसे करके करके 400 डिगरी फारनेट तक जाएगा उसके बाद यह जो 3583 जो फॉल कोड है इनक्टिव होगा तो फ्रेंट्स अम इसका वीडियो पूरा रेकोड किया जो हीटिंग यह जो टेंपरेचर इंक्रीज हो रहा है जो समझ में जो पूरा का पूरा समझ में आए कितना टाइम लेकर हीट करेंगे तो हमें यह जो पांस से साथ मिनिट फूल रेस करके हीट करना होगा यह सियर आउटलेट जो टेंपरेचर है उसको इंक्रीज करना है तो फ्रेंट्स अब यह देख सकते हो 304, 306 इससे करके बढ़ रहा है 308, 3010 यह पूरा वीडियो स्किप कर सकते थे लेकिन यह जो पूरा का पूरा आँखों में देख सकते हो फ्रेंट्स कैसे इंक्रीज हो रहा है इसलिए स्किप नहीं किया वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया फिर भी पूरा का पूरा जानकरी मिले इसलिए हम स्किप नहीं किया इस वीडियो को तो पूरा रेकोड किया कितना टाइम लगता है अब देख सकते हो 332, 344 इससे करके इंक्रीज हो रहा है तेंपरेचर, इस एर आउटलेट टेंपरेचर इनक्रीज हो रहा है तो फ्रेंट्स ए Jug adelante, 349, 340 ऐसे करके बढ़ रहा है अब देख सकते हो 345 इससे करके बढ़ रहा है तो एसे этуďक टेंपरेचर सिगनल फोल्टेज जो है 3.1 वोल्ट देख सकते हो वोल्टेज सिगनल वोल्टेज देख सकते हो उसके बाद आउटलेट टमप्रेचर इनकेज हो रहा है 341-342 ऐसे करके बढ़ रहा है बढ़ने से अब यह थोड़ा वीडियो कर लेते हैं लेकिन बहुत टाइम लाएगा मैं 2-3 मिनिट एक्स्ट्रा ज्यादा लाएगा इसलिए एक दो मिनिट वीडियो को स्किप कर लेते हैं तो हम देखेंगे जो 352-354 ऐसे करके वीडियो तो आप यह 352-393 जो टंपरेचर हुआ तो फ्रेंट्स आप देख सकते हो तो 3994 तो 3994 डिगरी फारणाट जब हीट हो गया मीटर पर देखा जो चेकलम है और चेकलम चला गया तो हमें इसके बाद हमें फॉल कोड़ पर आके देखेंगे वह 3583 फॉल कोड़ एक्टिव है या नहीं तो फ्रेंट्स हम फॉल पर आया तो प्रेंट्स आप देख सकते हो इज फॉल कोड़ है फॉल कोड़ देख सकते हो ओ जो 3583 फॉल कोड़ चला गया है तो 585 इनक्टिव है 49488 इनक्टिव है यह सब इनक्टिव है और नीचे भी देख सकते हो जो दोनो फॉल कोड़ एक्टिव था 3583 2771 वो दोनो फॉल कोड इनक्टिव हो गया तो friends हम इसको फॉल कोड है हम रिसेट किलियर फॉल को रहेंगे तो किलियर फॉल करने के बाद हम गाड़ी को स्टार्ट करके देखेंगे वो फॉल कोड फिर से आ रहा है या नहीं तो friends हमें यह जो फॉल कोड अब रिसेट कर लेंगे रिसेट करने के बाद देखेंगे तो अब जानते हो कैसे रिसेट करता है तो यहां पर रिसेट क्लियर फॉल्स नाँ तो आप यहां पर देख सकते हो क्लियर फॉल्स फॉल्स फॉम एंजिन तो यह clear हो रहा है तो की आप completed यह आप चाबी वह आप कर सकते हो और ना करने से भी कोई दिक्कत नहीं तो आप एक क्लिक कर देना है की आप completed पर यहां पर 30 seconds वाइट कर लेना पड़ेगा तो 30 seconds के बाद आपको की allow करने के भूलेगा तो उसकित कर सकते हों कर सकते को है इस साथ सेकड शावया सेकंड फास सेकंड चार सेonneंट तो सेकंड एक सेगंड गया उसके बाद आपको चाबी और वटान करने के रहा हैं तो आप क्लिक करने के बाद Phone goes that है तो कि आप complete क्योवक्स completed हो गया और reconnecting the ECM तो ECM पर reconnect हो रहा है तो फ्रेंट्स अब यहां पर देख सकते हो false cleared successfully तो फ्रेंट्स यहां पर जो false code था सब कुछ clear हो गया तो फ्रेंट्स हमें फिर से भी false पर देखेंगे false पर क्लिक करके देखेंगे कोई false code एक्टिव है या नहीं तो फ्रेंट्स यहां पर देख सकते हो no fault found वोलूद बानर पर अब देख सकते हो जो no fault analysis फ्रेंट्स यह internet connection नहीं है करा इसलिए वो दिखा रहा है जो हम प्रेंट्स से जो अब meter board पर देख सकते हो जो check लिखा रहा था check engine नहीं था वह चला पर आज है और हम मैं start करकर देखेंगे वह आ रहा है या नहीं तो फ्रेंट्स हम गाडी को start कर लेते हैं till start करने के बाद हम देखेंगे तो यह आप ऐसब कुछ वूआ है स्थों ूर्ट टी एंट जो हर्दियम है वह घृष नहीं है तो हमारा यह problem solve हो गया, तो friends, ऐसे ही हमें BS4 का जो video आपका helpful होगा, तो हम लाते रहेंगे, और BS6 ते उपर ज्यादा हम video डालेंगे, तो thank you so much.